हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Haryana board class 10 hindi naitik siksha Chapter 2 है, नई वाली बुक आपकी है आदर्श जीवन मूल्य मध्यमा। तो इसके चैप्टर 2 के Question Answer. पाठ का नाम है अच्छे गुणों से ही बनेगा जीवन अच्छा। शुरू करते हैं वीडियो को। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL Chapter. लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं, अगर आपको Haryana board class 10th naitik siksha के किसी भी चैप्टर की एक्सप्लेनेशन या Question Answer वाली वीडियो देखनी है, डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक है, वहां से देख सकते हो। उसके अलावा आपको एक वेबसाइट बता देता हूं, गूगल पर जाकर सर्च कर लेना CCL Chapter dot com. इस वेबसाइट पर आपको ये जो बुक है इसका सॉल्यूशन, उसके अलावा बाकी बुक्स के solution, important question, question papers वगैरह सब चीज़ें मिलेंगी जो भी आपके एग्जाम में हेल्प करेंगे आपको, तो विजिट जरूर कर लेना। अब शुरू करते हैं Question Answer को। पहला जो सेक्शन आता है इसमें वो है पाठ से। प्रश्न नंबर 1, प्रार्थना की स्थिति को किस रूप से सही से ठीक समझे। तो मतलब कौन सा रूप है उसके बारे में हमें वर्णित करना है। अपने आराध्य या इष्ट देव को प्रसन्न करने के लिए किए गए पूजा पाठ, जप तप, माला आदि को प्रार्थना कहते हैं। प्रार्थना करने वाले व्यक्ति की प्रार्थना तभी सफल होती है जब उसके मन, कर्म और वचन से उसे किया जाए। केवल बाहरी दिखावे से जो है की गई प्रार्थना प्रार्थना नहीं मानी जाती। हमारी प्रार्थना तभी सफल होगी जब हम उसे अंदर के मन से करेंगे, यानी कि हम दिल से उसको जो है करेंगे। प्रार्थना की इसी स्थिति को हम प्रार्थना समझें। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 2, गीता के 11वें अध्याय के 26 से 35 श्लोकों तक के श्लोकों में भगवान श्री कृष्ण से प्रार्थना करने से पहले अर्जुन की क्या स्थिति थी और इन श्लोकों से में किस भाव से अर्जुन ने स्तुति और प्रार्थना की है। देखो ये क्वेश्चन तो सही है, लेकिन पाठ में ना तो इन श्लोकों की बात की गई है और ना ही इसके बारे में कुछ बताया गया है, तो हमें कोई आइडिया नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अर्जुन ने प्रार्थना के स्वरों में भगवान के समक्ष क्या स्वीकार किया? अर्जुन ने प्रार्थना के स्वरों में भगवान के समक्ष ये बात कही कि हे भगवान, इस युद्ध में मैं स्वजनों को मारकर कल्याण नहीं देखता। स्वजन यानी अपने लोगों को मारकर कल्याण नहीं देखता। हे कृष्ण, मैं ना तो विजय चाहता हूँ और ना ही सुखों की मेरी कोई इच्छा है। गोविंद, हमें ऐसे राज्य से क्या प्रयोजन यानी क्या फायदा जो अपनों को मारकर मिले। हे भगवान, ऐसे जीवन का भी क्या लाभ जिसमें अपनों को मारने का पाप लगे। ऐसा कहकर शोक के आवेग से आवेग को ना सहन करते हुए अर्जुन बाण धनुष को त्याग कर रथ के पीछे भाग के बैठ गए। आगे बढ़ते हैं। देखो ये जो क्वेश्चन है ना, ये काइंड ऑफ जो है ना, ये जो चैप्टर हमने पढ़ा है, चैप्टर में इतनी डिटेल में हमें नहीं बताया गया, बट हाँ हमने जो ओवरऑल बाकी चैप्टर्स भी पढ़े हुए हैं, उनके बिहाफ पे इन्होंने क्वेश्चंस पता नहीं कैसे बना रखे, बट इस चैप्टर में ज़्यादा डिटेल में बता नहीं रखा और इसकी उम्मीदें भी मत करना एग्जाम में कि आएगा कुछ इसमें से, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, स्तुति प्रार्थना करने से क्या लाभ पड़ सकता है, क्या प्रभाव पड़ सकता है। स्तुति या फिर प्रार्थना जिसको कहते हैं, इसमें भगत द्वारा अपने इष्ट देव यानी अपने आराध्य देव को ऐसा का ऐसा गुणगान होता है जिसमें वह अपने आराध्य के रूप, स्वरूप, महिमा एवं संसार के संरक्षण में उसकी भूमिका आदि का वर्णन करता है। तन्मय होकर आराध्य की उपासना और प्रार्थना से भक्त की आस्था का प्रकाशन होता है। इसके साथ ही भक्त में भगवान के प्रति निरंतर दृढ़ता भी आती है। अगला प्रश्न देखते हैं, विद्यार्थी जीवन में आप ईश्वर को कैसे प्रसन्न कर सकते हैं। विद्यार्थी जीवन में मेरा एकमात्र लक्ष्य अपनी पढ़ाई है, फिर भी अपने अंदर आत्मविश्वास की भावना जगाने के लिए मैं अपने माता-पिता के द्वारा जो धार्मिक कार्य होते हैं, धार्मिक कार्य यानी भगवान के प्रति जो कार्य माता पिता बोलते हैं, उनमें भाग लेकर ईश्वर को प्रसन्न कर सकता हूँ। सप्ताह में एक दो बार मंदिरों में जाकर देवी देवताओं के दर्शन करके उन्हें प्रसन्न करने का कार्य कर सकता हूँ। अगला अगला जो सेक्शन है इसमें वो है आपकी समझ। पहला प्रश्न है, प्रतिदिन प्रार्थना करना क्यों आवश्यक है। प्रार्थना करने से हमें आत्मबल, विश्वास और संबल मिलता है, इससे हमारा स्वास्थ्य अनुकूल रहता है। प्रार्थना करने से हमें मानसिक संतुष्टि मिलती है। देखो प्रार्थना जो है ना, हम एक उम्मीद जो होती है मन में, वो उम्मीद जो है संतुष्ट होती है, इसीलिए हम ज़्यादातर प्रार्थना करते हैं। प्रार्थना करने से पहले हम अपने इष्ट या आराध्य देवता का ध्यान करते हैं, जिससे हमारा मन पवित्र हो जाता है। हमें विश्वास होता है कि ईश्वर की प्रार्थना के बाद हम जो भी काम करेंगे उसमें हमें सफलता अवश्य मिलेगी, इसीलिए प्रार्थना करना आवश्यक है। ईश्वर का प्रेम कैसे प्राप्त कर सकते हैं? हम अपने धर्म मार्ग का अनुसरण, धर्म मार्ग यानी कि जो धर्म के अंदर बताया गया उस रास्ते का अनुसरण करते हुए ईश्वर को प्रसन्न कर सकते हैं। गीता के अनुसार धर्म जो है ये धर्म अलग है जो गीता में बताया गया है, हम जो जानते हैं धर्म वो अलग है। गीता के अनुसार जो धर्म है उसका मतलब ये होता है कि हम नीति मतलब सही तरीके से, न्याय से, सद्गुण अच्छे गुणों से, परहित की भावना यानी कि किसी आ, किसी दूसरे जीव का हित चाहना, कोई भी जीव हो नो मैटर, और मानवता की सेवा यानी कि हम जो है सभी का भला चाहते हुए किसी के साथ धोखाधड़ी ना करें, और उसी को यहाँ पे धर्म कहा गया है। तो उसका अनुसरण करते हुए हम भगवान को खुश कर सकते हैं। जीवन में इन सद्गुणों को अपनाते हुए हमारे जो भी आराध्य हैं उनका सच्चे मन से ध्यान करें, उनकी पूजा स्तुति आराधना करें तो ईश्वर प्रसन्न हो सकते हैं। तो ये थे आपके इस चैप्टर के Question Answer. बाकी एक बात बता देता हूँ आपको, एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इस चैप्टर से मुझे नहीं लगता कि कुछ क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो आप चाहो तो क्वेश्चन को एग्जाम के पर्सपेक्टिव से याद करने का स्किप कर सकते हो, ठीक है। सेट एग्जाम वगैरह में आ सकते हैं, फाइनल एग्जाम में उम्मीद है इसकी बिल्कुल मत करना इस चैप्टर से, ठीक है। चलो I hope clear हो गया होगा। मिलते हैं नई वीडियो में, और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, ताकि जो भी वीडियोज़ आएँ आपको बिल्कुल टाइम से मिल जाए। मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।